अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। बेटा ये आपको क्वेश्चन नंबर थ्री का जो फर्स्ट पार्ट था वो बता दिया गया था। इसका जो बी पार्ट है उसमें कई स्टूडेंट्स को कन्फ्यूजन आती है कि सर इसका वैल्यू का इशू आता है। तो बेटा आपने इसमें वैल्यू किस तरह से लिखनी है आप देखिएगा। जो ए की वैल्यू आपके पास आ रही है x into x belong to integers, Z show करता है इंटीजर्स को, and eight less than and equal to x and बेटा जो सॉरी एट जो है वो आपके पास बेटा लेस देन है एक्स के इक्वल है, और एक्स जो आपके पास है बेटा वो लेस देन है और इक्वल है किसके, ट्वेंटी फाइव के। तो it means कि आपके पास जो यहाँ पे ए की वैल्यू आएगी वो एट से स्टार्ट होगी और वो जाएगी ट्वेंटी फाइव तक, eight nine ten eleven twelve से लेके सो ऑन ट्वेंटी फाइव तक। इसी तरह बी की वैल्यू है y into y belongs to Z and minus two less than y and y less than six. It means कि जो आपके पास बेटा बी की वैल्यू आएगी वो माइनस टू से छोटे और बेटा सिक्स माइनस टू से बड़े और सिक्स से छोटे, तो वो आता है आपके पास minus one zero one two three four five. फिर सी की वैल्यू आती है आपके पास belongs to Z integers and Z less than and equal to eight, यानी आपके पास स्टार्ट होंगे बेटा ये वन से, one two three four five six seven and eight. तो बाकी आपका बेटा वैल्यूज़ का पता चल चुका है। आपने बी पार्ट को भी इन फोर प्रॉपर्टीज़ के ज़रिए सॉल्व करना है, जो कि एसोसिएटिव लॉ यूनियन है, इंटरसेक्शन है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ आपके पास, यूनियन ओवर इंटरसेक्शन और इंटरसेक्शन ओवर यूनियन। बेटा इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा। Thank you.